हेलो एवरीवन, मैं रुखसाना सैफ़ी saifie Kitchen में आज आपका तहे दिल से वेलकम करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ homemade butter की recipe. So let's see how to make it. तो यहाँ मैंने ले ली है दूध की मलाई, जिसको मैं बारह दिन तक इकट्ठा करती हूँ, फ्रीज़र में इसको स्टोर करती हूँ। तो बारह दिन के बाद में फिर मैं उस मलाई से घी बना लेती हूँ और बटर भी बनाती हूँ। मैं homemade butter ही यूज़ करती हूँ, बाज़ार का बिल्कुल भी नहीं मंगाती हूँ। तो यहाँ मैंने ये दूध की मलाई ले ली है। तो ये जो रेगुलर दूध आता है ना घरों में, तो वही दूध हम जब गर्म करते हैं तो उसके ऊपर एक मोटी मलाई जम जाती है, तो वही उतार कर हम फ्रीज़र में स्टोर कर देते हैं। अच्छा, इसको नीचे फ्रिज में ना रखें, जहाँ आइस जमती है ना वहाँ पर इसको स्टोर करते रहें, तो एकदम फ्रेश बनी रहती है। तो इसका घी मक्खन आप जो भी निकालें बड़ा ही फ्रेश निकलता है। तो मैंने होममेड घी कैसे निकाला जाता है मलाई से, वो भी मैंने आपको रेसिपी दे रखी है, मैं नीचे लिंक छोड़ दूँगी। तो अब मैंने क्या करना है कि मलाई मैंने मिक्सिंग जार में ले ली है और इसमें मैं कुछ आइस के क्यूब्स इसमें ऐड कर देती हूँ, जिससे कि जब हम चर्न करेंगे ना मलाई को तो वो हीट ना पकड़े और पिघले ना, तभी उसमें से मक्खन निकलेगा। तो ये देखिए, मैंने कुछ आइस के टुकड़े इसमें डाल दिए हैं। तो अब हम इसे चर्न कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पहले पल्सेस पे हम इसको चलाएंगे, रुक रुक कर हम पहले मिक्सी को इसको चलाएंगे। थर्टी सेकंड के लिए मैंने यहाँ इसको इस तरह से ही चला लिया है। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, अभी थोड़ा सा लिक्विडी सा है, थोड़ा सा गाढ़ा तो हुआ है, लेकिन मक्खन अभी नहीं निकला है। अभी हम थर्टी सेकंड्स और इसको चलाएंगे। तो अब हम दोबारा इसका ढक्कन लगाकर और इसे थर्टी सेकंड्स के लिए और चला लेते हैं। और यहाँ थोड़ा पानी भी मैं इसमें डालूंगी, क्योंकि मिक्सी थोड़ा लोड ले रही है, क्योंकि काफ़ी थिक है इसका बैटर। तो यहाँ थोड़ा सा पानी की मदद से भी आप इसको चला सकते हैं, अगर चलाने में दिक्कत हो रही है तो, क्योंकि मूव मूव अच्छे से नहीं हो पा रहा है। तो हमने इसमें पानी डालकर एक गिलास पानी इसमें ऐड किया है। और ये देखिए, देखिए दोबारा हमने चलाया तो इसका मक्खन इस तरह से ऐसे अलग हो जाना चाहिए। ये देखिए, दूध अलग हो चुका है और इसका मक्खन अलग हो चुका है। तो बिल्कुल अब ये रेडी है। तो अब हम क्या करते हैं, एक बाउल लेते हैं और उस पर हम एक छलनी रख देते हैं और उसमें हम इसको निकाल लेंगे बटर को। तो छलनी से इसका सारा दूध ड्रेन हो जाएगा। और गाइज़, ये जो दूध बचा है ना, यानी कि बटर मिल्क, इसको बटर मिल्क कहते हैं, तो ये भी बड़े काम का है, इसको बिल्कुल भी ना फेंकें।
इसको आप छाछ बना सकते हैं, इसमें इसको जमा दें तो इसका छाछ बन जाएगा, या फिर आप इसका पनीर भी बना सकते हैं। इसको गर्म करने के बाद में इसमें फिटकरी या नींबू वगैरह डालकर इसको फाड़ लें तो इसका पनीर तैयार हो जाएगा। या फिर आप इसमें खीर बना सकते हैं, या ये भी नहीं करना चाहते हैं तो आप इससे पूरी का या रोटी का आटा गूंद सकते हैं, जिससे पूरियाँ बड़ी ही सॉफ्ट आती हैं, रोटी भी बड़ी सॉफ्ट आती हैं। तो आप इसे cooking में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और देखिए ये जो बटर है ना, इसको आप दबा दबा के अच्छे से इसका पानी निकाल दें। और यहाँ मैं ठंडा पानी डालूँगी इस पर, जिससे कि इसका दूध वगैरह हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। थोड़ा सा पानी से इसको नहला दें और ठंडा पानी होना चाहिए, जिससे कि हमारा बटर पिघले नहीं। और ऐसे दबा दबा के हम इसका पानी निकाल देंगे। और अब हम इसे एक बाउल में ले लेंगे। अच्छा, आप अगर चाहें ना तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन एक बटर वाला कलर देने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी टर्मरिक यानी कि हल्दी। तो यहाँ वन फोर टी स्पून मैंने हल्दी ऐड कर दी है, क्योंकि भाई अभी बटर है तो बटर जैसा लगना तो चाहिए ना, बाज़ार जैसा, तो इसलिए हमने इसमें हल्दी ऐड कर दी है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए मिलाते मिलाते इस तरह से ये दूध जैसा आए ना तो इसको आप अलग करते जाएं। और देखिए मैंने यहाँ टर्मरिक ऐड की है कलर देने के लिए, क्योंकि वो हेल्दी ऑप्शन है। और अगर आप चाहें तो इस तरह से ये फूड कलर बाज़ार से आसानी से अवेलेबल है, तो आप ये येलो कलर ले सकते हैं। ज़्यादा नहीं लेना है, बस थोड़ा सा लेंगे और इसमें डालें तो एक अच्छा सा कलर बटर वाला आ जाता है। लेकिन मैं ये फूड कलर ऐड नहीं कर रही हूँ, मैंने यहाँ हल्दी ऐड की है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। और अब हम लेंगे एक एम्प्टी कंटेनर जिसमें हमें इसको स्टोर करना है। तो मैं इतना ही बटर बनाती हूँ जो बस इस कंटेनर में फिल हो जाए, और जब ये खाली हो जाता है तो फिर से इसमें भर देती हूँ बनाकर। तो इतना ही इनफ होता है हमारे लिए। तो पंद्रह दिन के लिए मैं इसमें बनाकर रख लेती हूँ। पंद्रह बीस दिन आराम से चल जाता है बटर, ख़राब नहीं होता है। तो इसको मैं इसमें फिल कर दूँगी और अच्छे से दबा दबा कर मैं इसको फिल करूँगी। तो कैमरे में पता नहीं एक्चुअल कलर आ नहीं रहा है, नहीं बड़ा ही अच्छा सा कलर इसका एकदम बटर जैसा आया है, लेकिन कुछ लाइट का फोकस इस तरह का है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा लाइट जैसा हो रहा है। तो ये देखिए मेरा एकदम सही बैठा है बटर जो मैंने बनाया है, क्योंकि मैं उसी क्वांटिटी से ही लेती हूँ जितना इसमें फिल हो जाए। आपको जितना बनाना है, जितना आपका इनफ है फैमिली के हिसाब से, उस हिसाब से आप बना लें। पंद्रह बीस दिन भी आराम से चल जाता है। तो ये देखिए इस तरह से स्पून से दबा दबा कर हम इसको फिल करेंगे, क्योंकि नीचे काफ़ी गैप रह जाते हैं और जो ऊपर का सरफेस है उसको अच्छे से इस तरह से चिकना कर दें।
स्पून से ही। और बाकी का हम ये टिश्यू पेपर से साफ़ कर देंगे किनारों को। तो homemade butter आप इस तरीके से बनाइए, बड़ी ही आसान रेसिपी है।
और फिर घर में बनी हुई चीज़ बाज़ार की बनी हुई चीज़ से बेहतर है क्योंकि वो घर में तैयार हुई है, सफाई से हमें पता है कि उसमें क्या-क्या हमने डाला है। तो जब इस तरह से होममेड चीज़ जब हम अपनी फैमिली को खिलाते हैं तो एक सेटिस्फेक्शन भी होता है कि हाँ, हमारे बच्चे सही चीज़ खा रहे हैं और हेल्थ से खिलवाड़ नहीं हो रहा है।
क्योंकि बाज़ार वाली चीज़ों का कुछ भरोसा नहीं है कि वो क्या उसमें मिलावट कर रहे हैं और क्या डाल रहे हैं। और ये homemade butter जब हम घर में बनाते हैं तो हमें इसमें पता है कि ये एकदम प्योर है। तो अब मैं इसे फ्रिज में रख देती हूँ लिड लगाकर।
और अब देखिए ये नेक्स्ट डे है हमारा और ये मैंने फ्रिज से पाँच मिनट पहले ही बटर को निकाल दिया था। जब भी आपको खाने की ज़रूरत हो बटर को तो आप पाँच मिनट पहले ही इसको निकाल कर फ्रिज से बाहर रख दें। तो देखिए अप्लाई करने में थोड़ी आसानी होती है। ये देखिए मैं आपको ब्रेड पर इसको अप्लाई करके दिखा रही हूँ। तो आई होप आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी सभी रेसिपी पसंद आती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें and do not forget to suppress the bell icon so that you get all my notifications. आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बाय बाय, खुदा हाफिज़, take care, have a nice day.